आईने के सामने भी आईना रखो जरा, हो गया है ये वहम कि सच बताता है वही। नमस्कार, सलाम, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। आज हमारे साथ ऐसी ही शख्सियत हैं जो आईने को आईना दिखा रही हैं, यानी मीडिया को आईना दिखा रही हैं। हमारे साथ हैं Alt News के संस्थापक संपादक प्रतीक सिन्हा जी। आप एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं जो दिन रात आपको झूठ से बचाने में लगे हैं, फेक न्यूज़ से बचाने में लगे हैं। सच के खोजी प्रतीक सिन्हा। प्रतीक जी, आपका स्वागत है।
Thank
आपके काम की बारीकियां या मुश्किलें जो इन दिनों और बढ़ गई होंगी, उन पर बात करने से पहले आप हमारे दर्शकों को ये बताइए, ये हम ये जानना चाहेंगे कि झूठी खबर या फेक न्यूज़ क्या है और एक नागरिक समाज या लोकतंत्र के लिए ये कितनी खतरनाक है।
you. झूठी खबर दो तरफ दो तरह की होती है। एक एक को इंग्लिश में कहा जाता है डिसइंफॉर्मेशन और एक को कहा जाता है मिसइंफॉर्मेशन। डिसइंफॉर्मेशन ये होता है कि आप जानते हो कि कोई खबर झूठी है और आप फिर भी डालते हो, आप फिर भी उसको उसका social media पे प्रचार करते हो।
जी।
मिसइंफॉर्मेशन ये होता है कि आप नहीं जानते मगर खबर झूठी है और आप उसको आगे बढ़ा देते हो।
आगे बढ़।
तो ये दो प्रकार के लोग होते हैं। जो लोग खबर ये जो मैन्युफैक्चर करते हैं उनकी संख्या छोटी है, जो लोग खबर जो मैन्युफैक्चर खबरें में के झांसे में आ जाते हैं उनकी संख्या बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। तो ये दो, और इसमें खबर अलग-अलग, ये जो झूठी खबर चलाते हैं वो अलग-अलग उसका ऑब्जेक्टिव रहता है। एक ऑब्जेक्टिव रहता है और वो हम लोगों ने ऑल्ट न्यूज़ पे बार-बार कवर किया है कि जो हिंदू मुस्लिम में जो तनाव है उसको बनाए रखे। तो होता क्या है कि अभी आज के दौर में जैसे पहले जो राइट्स होते थे वैसा फ्रंट फेसिंग कैमरा के दौर में करना मुश्किल है। तो उसके चलते क्या, उसके बदले क्या किया जाता है कि हर रोज़ एक खबर डाल दी जाती है कि मुस्लिम समुदाय के इस व्यक्ति ने ये किया, इस व्यक्ति ने, तो कोई जो रैंडम देश में कहीं भी क्राइम हो रहा है वो इनको एट्रीब्यूट कर दिया जाता है। तो जैसे कि अभी हाल ही में अमृतसर में एक ट्रेन ट्रेजेडी हुई थी दशे, दशहरा के दिन, जहां लोग रावण दहन देखने गए थे और करीबन साठ लोगों की मौत हो गई।
जी जी जी। ट्रेन गुजर गई थी लोगों से।
हाँ, तो जैसे ही ये हुआ तो एक खबर फैला दी गई कि ट्रेन के ड्राइवर का नाम इम्तियाज़ अली है। तो उसमें एक क्लियर ऑब्जेक्टिव था कि ये बताया जाए कि एक हिंदू पर्व के दिन एक मुस्लिम मुस्लिम समुदाय के इंसान ने हिंदुओं की मौत कर दी, जानबूझ के ऐसा बताया जाए तो वो एक होता है, एक ऑब्जेक्टिव कि एक एक मुस्लिम समुदाय को नीचा दिखाया जाए और ये बताया जाए कि जो देश में अलग अलग प्रॉब्लम्स है उसकी सारी जड़ मुस्लिम समुदाय या क्रिश्चियन समुदाय में है। तो ये एक है। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये होता है कि मानो एक पॉलिटिकल पार्टी है और आ, मैं इधर ये कहना चाहूँगा कि अब पहले पहले जब अगर आप 2014 देखें तो शायद जो राइट विंग पॉलिटिकल पार्टी थी वहाँ से ज़्यादा ये झूठी खबर वहाँ से ज़्यादा आती थी, मगर अभी
मतलब समाज को तोड़ने में, उसमें बंटवारे में इधर फ़ायदा है, एक राइट विंग को फ़ायदा है, इसी वजह से ये सब मैन्युफैक्चर किया जाता है।
ये मैं 2014 में एक तरफा था बिल्कुल। अभी अगर आप देखा देखो तो दोनों तरफ से आ रहा है, अभी भी मेजॉरिटी राइट विंग से आ रहा है, मगर अभी congress, आप जैसी इत्यादि पार्टी भी, उनका भी एक प्रोपेगेंडा चल रहा है जिसमें एक भाग होता है वो जो झूठी खबर पे एंकर्ड है बेसिकली। तो अभी इसमें और एक पॉलिटिकल पार्टी का
मतलब झूठी खबर के मुकाबले के लिए कुछ लोग झूठी खबर ला रहे हैं, है ना?
हाँ हाँ।
मतलब सच्ची खबर से मुकाबले नहीं कर रहे, झूठी खबर से भी कर रहे हैं।
हाँ, और इसमें पॉलिटिकल पार्टी का ये ऑब्जेक्टिव होता है कि मानो उन लोगों ने बोले कि विकास किया है तो इतना विकास किया है, मगर इलेक्शन के लिए उनको इतना दिखाना है। तो ये जो डिफरेंस है वो बेसिकली अभी आपको बता देंगे कि हम लोगों ने इतना इलेक्ट्रिफिकेशन किया, ये किया, वो किया, तो फिगर्स फज किए जाते हैं या इनकम्प्लीट पिक्चर दिखाई जाती है।
जी।
तो वो और एक ऑब्जेक्टिव है कि हम लोगों ने इतना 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 किया और ये हर पार्टी करती है। तीसरा ये है कि अलग अलग एक्टिविस्ट, जर्नलिस्ट एटसेट्रा को झूठी खबरों के द्वारा उनका मानहानि करना बेसिकली। तो अभी मान लो हर अलग अलग जगह ये बताया जाएगा कि बरखा दत्त के तीन हस्बैंड है, ठीक है।
जी जी।
अलग अलग जगह ये बताया जाएगा कि शहला रशीद ने जो कठुआ मामले के लिए जो पैसा पैसे इकट्ठे किए थे वो पूरा हजम कर गई, जबकि हम लोगों ने एक डिटेल स्टोरी की थी जिसमें हम लोगों ने पासपोर्ट देखा इन लोगों का जो जो विक्टिम थे वहाँ के, कि वहाँ पैसा उनका जमा हो गया, बैंक के अधिकारियों से बात की, मगर वो एक इंडिविजुअल्स को टारगेट करने के लिए जो इम्पोर्टेंट वॉइसेस है।
जी। टारगेट।
कन्हैया कुमार के बारे में एक खबर चलाई गई कि वो कुछ छः या सात बार फेल हो चुके हो चुके हैं, तो ऐसी सब खबरें चलती रहती है। वो एक तीसरा। चौथा ये है कि एक है मेडिकल मिसइंफॉर्मेशन, उसका इतना पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है, मगर वो भी काफ़ी बार गवर्नमेंट से आती है कि ये जो जैसे आयुष मिनिस्ट्री है वहाँ से वो लोग बोलते रहते कि ये दवाई खाने से आपका डायबिटीज़ मिट जाएगा, ये दवाई खाने से आपका ये मलेरिया के लिए है, ये सब। अभी इसमें क्या होता है कि हम लोग का एक डेडिकेटेड साइंस सेक्शन है ऑल्ट न्यूज़ में, जिनके संपादक है डॉक्टर सुमैया शेख, वो एक न्यूरो साइंटिस्ट है स्वीडन में बेस्ड। तो हम लोग पूरा लिटरेचर रिव्यू करते हैं और हम लोग लोगों को बताते हैं कि ये जो अलग अलग क्लेम्स किए जा रहे हैं social media पे और वो काफ़ी डेंजरस हो सकता है, वो सच नहीं है और इस इस कारण सच नहीं है।
मतलब अलग अलग अब ये और चुनौती बढ़ गई कि अलग अलग क्षेत्रों से आ रही हैं फेक न्यूज़।
हाँ।
और चुनौती इसलिए भी कि जब सत्ता ही फेक न्यूज़ को या प्रोपेगेंडा का सहारा लेने लगे तो चुनौती डबल हो जाती है, बढ़ जाती है। पूरी दुनिया में ऐसा हुआ है कि वही एक है शेर की हर तरफ से मुझ पे डाली जा रही है रोशनी, कद ना बढ़ पाए तो साया ही बड़ा हो, कुछ तो हो, तो साया को बड़ा किया जा रहा है, परछाई को बड़ा दिखाने की कोशिश की जा रही है।
हाँ, वही। या बिल्कुल।
इसी में एक ये आ, आ, हाँ हमारे पत्रकार, बड़े पत्रकार सिरिल सैम और पुरंजय ने भी एक पूरी सीरीज लिखी कि facebook दुनिया में किस तरह सत्ता के करीब है और उसकी नज़दीकियाँ कैसे है और वो जनमत को कैसे प्रभावित कर सकती है। और अब तो whatsapp भी उनके पास है, तो facebook, whatsapp, इसके ज़रिए जो whatsapp यूनिवर्सिटी हम कहते हैं, और अब जब चुनाव आ रहे हैं तो इस सब की चुनौती को आप किस तरह देख रहे हैं?
तो आ, आ, अभी इन लोग का क्या रोल है पहले वो समझने की ज़रूरत है। अभी ऐसा नहीं था कि पहले झूठी खबरें नहीं थी। हम लोग जानते हैं कि नाइन्टीज़ में भी एक खबर निकली थी कि गणेश की मूर्ति दूध पी रहा, ठीक है, तो वैसी खबरें पहले से आती रही है।
जी, दूध पी रही हैं,
अभी facebook आने से क्या हुआ है कि वो जो स्पीड है खबर की वो बढ़ गई है, तो जो वेलोसिटी कहते हैं, तो उसमें क्या होता है कि बहुत लोगों तक बहुत जल्दी पहुंच जाती है और उसको ही हम लोग वायरल शब्द यूज़ वायरल शब्द यूज़ करते हैं।
वो बढ़ गई, वायरल
तो वहीं social media का रोल है कि social media ने ये वायरलिटी बढ़ा दी है और वो जो इशू है वो social media कंपनीज ही सॉल्व कर सकती है, उनके ही हाथ में है ये सब सॉल्व करना कि इसको कैसे, इसकी वेलोसिटी को कैसे कम किया जाए। अभी ये कभी भी नहीं होने वाला। हम लोग हम लोग के कंट्री में एक बिलियन पॉपुलेशन है, उसमें ऐसे चुनिंदे लोग होंगे ही जो ऐसा ऐसी झूठी खबरें फैलाएंगे, वो हम लोग कभी नहीं रोक सकते। हम लोग को जो रोकना है और जिसमें social media कंपनीज की भागीदारी होनी है कि ये जो वेलोसिटी है, ये स्पीड है, उसको कमाए।
उसको कम किया,
अभी उसमें social media कंपनीज जैसे whatsapp में तो एक एंड टू एंड एनक्रिप्शन है कि आ, उसका ये मतलब ये होता है कि अगर मैं आपको कुछ भेजूं तो मान लो मैंने आपको क ख घ भेजा, अगर whatsapp कंपनी ऐसे देख रही है कि क्या इन्फॉर्मेशन जा रही, उनको नहीं पता कि आप मैंने आपको क ख घ भेजा, ठीक है, तो तो वो कंट्रोल नहीं कर सकते कि क्या जा रहा है, कि उनको दिखाई नहीं दे रहा है।
क्या
मगर facebook में ऐसा नहीं है। facebook में जैसे आप एड्स देखते होंगे, एडवर्टाइजमेंट्स देखते होंगे, जहाँ अगर मान लो आपने कुछ जूतों के बारे में लिखा तो एक जूतों का ऐड आ गया, तो वो लोग आपका डेटा पढ़ रहे हैं, तो वो लोग कंट्रोल कर सकते हैं।
बढ़ रहा है,
अभी उसमें वो लोगों ने ये किया है कि कई कई वेबसाइट्स है जैसे ऑल्ट न्यूज़ की तरह जो तथ्य जांच करती है। हम लोग का तो facebook के साथ पार्टनरशिप नहीं है क्योंकि हम लोग थोड़े सर्कमस्पेक्ट है ये लेके, बट ये लोग तथ्य जांच करते हैं। तो facebook बेसिकली का एक कंसोल है जहाँ ये लोग जाके डालते हैं कि ये झूठी खबर है और ये इसका तथ्य जांच है। अभी प्रॉब्लम ये है इसमें कि ये जो रीच है ये लोगों तक पहुंच नहीं रहा। facebook ने ये बनाया है मगर ये लोगों तक पहुंच नहीं रहा। और उसमें मैं facebook को ब्लेम करता हूँ क्योंकि उन्होंने ये एक टेक टेक्नोलॉजी कंपनी है, वो टेक्नोलॉजी यूज़ करके इसका रीच बहुत ज़्यादा बढ़ा सकती है, मगर वो उन लोगों ने नहीं किया। और तभी मैं तभी ये डाउट आता है कि वो लोग सही में ये इशू को सॉल्व करना चाहते हैं या ये एक सिर्फ पीआर के लिए कर रहे हैं, एक पब्लिक रिलेशन की कि न्यूज़ में आ जाए कि देखो facebook काम कर रही है ये झूठी खबर कम करने के लिए। सो, वो एक प्रॉब्लम है। दूसरा ये प्रॉब्लम है कि हम लोगों ने देखा है कि जितना पैसा डलता है facebook पेजेस में, तो जैसे एक facebook पेज है उसका नाम है फिर एक बार मोदी सरकार। अभी ये जो तीन स्टेट इलेक्शन ख़त्म हुए, राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, उसके पहले एक हम लोग ये सब पेजेस मॉनिटर करते हैं और हम लोगों ने देखा कि एक दिन इस पेज पे वो जो स्पॉन्सर्ड पोस्ट होते हैं ना facebook पे, जहाँ पेज पैसा देती है ताकि उस उस जो पोस्ट का रीच बढ़ जाए, ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, जो बूस्ट अप जिसको कहते हैं।
जी जी। रीच बढ़ जाए, बूस्ट अप जो इसे बोलते हैं, हाँ।
तो एक बार में कुछ सत्रह स्पॉन्सर्ड पोस्ट थे और सत्रह स्पॉन्सर्ड पोस्ट मतलब बहुत पैसा जा रहा है।
बहुत पैसे
अभी कौन डाल रहा है ये पैसा, इसकी खबर नहीं है, ये ट्रांसपेरेंसी नहीं है कि कौन डाल रहा है ये पैसा। और इसमें होता क्या है कि मानो अगर भारतीय जनता पार्टी या इंडियन नेशनल congress के ऑफिशियल पेज से आ, कोई ऐड आए तो इलेक्शन कमीशन उसको उनका जो टोटल बजट होता है इलेक्शन का उसमें जोड़ेगा।
उसमें जोड़ेगा जी।
मगर जब ये अलग अलग पेजेस में के थ्रू ये जो पैसा डाला जा रहा है तो वो कभी नहीं जुड़ेगा, वो पार्टी के एक्सपेंडिचर में कभी नहीं जुड़ेगा।
जी।
तो ये ट्रांसपेरेंसी नहीं है। और दूसरा कि ये जो अगर तथ्य जांच का काम कर भी रही है तो वो इफेक्टिव नहीं है। तो इसलिए ऐसा लगता है कि वो उन लोग का ऑब्जेक्टिव बिल्कुल इस इशू को सॉल्व करने का नहीं है, वो एक पीआर के लिए कर रही है।
नहीं तो इसमें एक मुश्किल और भी बढ़ गई, जैसे आप एक झूठ पकड़ते हैं जब तक तब तक चार झूठ और पब्लिक में आ जाते हैं। तो इससे इस सबको कैसे निपटा जाए और आपके काम की चुनौतियां, मैं उस पर आता हूँ थोड़ा सा अपने काम के बारे में और उसकी मुश्किलों के बारे में बताइए।
झूठ तो आपने ठीक ही कहा कि एक आता है चार निकलता है, मगर हम आई थिंक हम लोग जितने लोग तक हम लोग पहुंच पाए, हम लोगों ने ये एक अवेयरनेस क्रिएट की है।
पहले क्या था कि लोग जब whatsapp पे चीज़ें आती थी, लोग बिल्कुल फॉरवर्ड कर देते थे। और इसमें होता भी ये है कि जो जिस तरह से मैसेज बनाया जाता है वो एक बहुत भावुक मैसेज होता है। जैसे मैं आपको एक उदाहरण दे दूंगा, एक बहुत वायरल वीडियो दो तीन साल तक चला, जिसमें एक साढ़े चार मिनट का वीडियो है और बहुत घिनौना वीडियो है, जहाँ एक लड़की को एक मॉब घेर लेती है, उसको मारती है, पीटती है और उन्हें जला देती है। जब तक वो मर जाती है तब तक पूरा वीडियो शूट किया है। अभी इस वीडियो को social media पे ये बोल के फैलाया जाता है कि ये हैदराबाद से एक मारवाड़ी औरत, इसको बुर्खा ना पहनने के लिए मार दिया गया, जला दिया गया, दिल दहलाने वाली वीडियो, इसको इतना शेयर करे कि ये मोदी जी तक पहुंचा, मोदी जी को कोई इंस्टेंट एक्शन ले। अभी ये वीडियो एक्चुअली ग्वाटेमाला नाम का एक देश है, वहाँ का वीडियो है, जहाँ एक लड़की और दो लड़के ने एलिजेडली किसी एक टैक्सी ड्राइवर को गोली मार दी थी और दो लड़के भाग गए, ये लड़की पकड़ी गई। तो मगर उस वीडियो को इस मैसेज के साथ शेयर किया जा रहा है। मगर आप मैसेज देखेंगे तो बहुत ये कि बुरखा ना पहनने, बुरखा नहीं पहनने के लिए मार दिया। तो जब तक आप वो मैसेज पढ़ते हैं, आप एक ऐसे स्टेट ऑफ माइंड में आ जाते हैं कि आप ये देखेंगे ही नहीं कि वो वीडियो में एक तो कोई इंडिया की भाषा नहीं बोली जा रही है, दूसरा आप ये नहीं देखेंगे कि बहुत सारी औरत है उस वीडियो में, किसी ने भी बुरखा नहीं पहना, ठीक है।
जी।
तो जब तक आप वहाँ तक पहुँचेंगे पहुँचेंगे तब तक आप सोचना बंद कर देंगे, क्योंकि आपको एक इमोशनल स्टेट में ले जाया जाता है जहाँ आप बाद में एक या बहुत गुस्सा हो जाते हैं या बहुत घृणा होती है आपको, जो भी एक इमोशनल स्टेट में। अभी ये whatsapp जो चाइल्ड किडनैपिंग रूमर्स, जो बच्चा चोरी के रूमर्स हुए, उसमें भी ऐसा ही था, मगर उसमें एक अलग इमोशन एक्सप्लॉइट किया जाता किया गया था।
जी जी जी।
वहाँ बोला गया था कि आ, कुछ 500-600 लोग बाहर से आने वाले। अभी जैसे ही आप सुनो कि बाहर से आने वाले हैं, आपको एक डर का एक हो जाता है, और वो लोग आपका बच्चा चोरी कर और उन उनके ऑर्गन्स को बेचेंगे।
बच्चा चोरी कर बेचेंगे।
अभी वो एक बच्चे के प्रति जो आप आपकी जो जो प्यार होता है वो एक अलग रूप का होता है, और उसमें कोई भी बोल दो कि आपके बच्चे को कुछ होने वाला है तो पेरेंट्स का एक अलग ही इमोशन बाहर आता है जो पेरेंट्स होते हैं। और इसमें हुआ क्या कि, और ये एक ऐसे तबके के लोग, अभी झूठी खबर सब लोग you know सब लोग कभी ना कभी झूठी खबर फॉरवर्ड कर देते या कर देते, मगर ये जो स्पेसिफिक, ये जो बच्चा चोरी के जो अफवाह थी वो एक स्पेसिफिक तबके के लिए टारगेट टारगेट हुई जो लोअर इकोनॉमिक सेक्शन में है, जो पहली बार इंडिया में इतना इंटरनेट बढ़ा है, पहली बार उनके हाथ में फ़ोन आ रहा है, whatsapp आ रहा है, उन लोग को इंटरनेट के बारे में कि इंटरनेट पे कितना झूठ चलता है उसकी कोई खबर ही नहीं है। और जब उनको ये बार बार अपने मामा चाचा, जो जिन लोग पे आप you know असली जीवन में काफ़ी भरोसा करते हो, वो लोग जो बार बार एक ही चीज़ फॉरवर्ड कर दे तो बाद में आपको एक धीरे धीरे डर बैठने लगता है।
फॉरवर्ड करते हैं।
और यही हुआ इसमें कि एक डर की भावना से फाइनली लोग बाहर आए स्ट्रीट्स पे, रोड पे आ लोगों को मार दिया गया, करीब तीस लोग मारे गए। तो आप ये देखो कि सब समय ये एक एक आपकी एक भावना को हाँ।
मतलब भीड़ इकट्ठा करना, मॉब लिंचिंग, ये इसके काम भी आ रहा है, हथियार बन गया है। ऐसे ही मुजफ्फरनगर में जब दंगा हुआ उससे पहले भी इसी तरह की चीज़ें आई। तो अब ये एक, मैं ये सोच रहा था इसे कि ये एक फुल टाइम जॉब बन गया कि अब हम फेक न्यूज़ को काउंटर करें, झूठी खबरों का पर्दाफाश करें।
चुनौती ये है कि हम लोग जो लिखते हैं, एक तो जो हम लोगों ने कुछ तथ्य जांच करके एक आर्टिकल लिखा, और जो लोग को जो लोग पढ़ रहे हैं ये जो whatsapp पे, ये दोनों में इंटरसेक्शन बहुत कम है। जो लोग पढ़ रहे हैं वो अलग है, जो तथ्य जांच पढ़ रहे हैं वो लोग अलग है।
वो अलग हैं।
तो वह वो एक मेन प्रॉब्लम है। दूसरा प्रॉब्लम ये है कि अ, जो इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, यानी कि पॉलिटिशियंस, जिन लोग के करोड़ों फॉलोअर्स, लाखों फॉलोअर्स होते हैं, वो लोग भी ये चीज़ काफ़ी बार social media पे डाल देते हैं। जैसे paresh rawal जी ने, जो bjp के एमपी है, काफ़ी बार उन्होंने डाल दिया है चीज़ें जो बिल्कुल गलत है। वो एक दूसरा प्रॉब्लम है। और तीसरा प्रॉब्लम ये है कि लोगों के पास टाइम नहीं है, ना ही एबिलिटी है कि कि जांच जांचें पढ़ के, तो वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है।
ये जांचें परखें। तो इसी में मैं जो अभी आपने कहा कि ये प्रॉब्लम, तो एक ऐसा प्रोपेगेंडा भी है जो सीधे तौर पर हम ये कह सकते हैं कि फेक नहीं है, है ना, लेकिन वो सही गलत में फ़र्क करने का हमारा विवेक छीन लेता है। हम्म, जैसे अभी pulwama के बाद ये सब कुछ हुआ, हमने एक मंत्री ने कहा हमने पाकिस्तान का पानी रोक दिया, अभी आंकड़ों को, air strike के आंकड़ों को लेकर आया, अभी इसमें कुछ भी कंफर्म नहीं है।
देखिए, उसमें पहले तो प्रोपेगेंडा, जैसे आप एक उदाहरण ले लीजिए, ये air strike हुए, बाद में ये बताया जा रहा है कि 300 टेररिस्ट को मार मार दिया गया। अभी एक भी वहाँ से फ़ोटो आई नहीं है कि पता चले कि कौन मरा है, एक भी डेड बॉडी की फ़ोटो आई नहीं है। तो अभी किया क्या जा रहा है कि, तो इसके दो पहलू है। एक पहलू तो मेन स्ट्रीम मीडिया आपको बता रही है कि 300 लोग मर गए। दूसरा,
हाँ, यही मैं कह रहा था, social media तो हम लगातार क्रिटिसाइज कर ही रहे हैं, पर मेन मीडिया भी प्रोपेगेंडा में शामिल हो गई है, तो ये बड़ा ही मुश्किल हो गई है।
हाँ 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 हाँ, और उसका ये दो दूसरा पहलू है कि जैसे ही ये 300 का नंबर आया तो कम से कम 10 से 12 फोटो social media पे वायरल कर दी गई, जहां अलग-अलग डेड बॉडी दिखाई जा रही है और बोला जा रहा है कि ये हशर हुआ है पाकिस्तान में। अभी तो अभी लोगों को नहीं पता कि ये कहाँ की डेड बॉडी, हम लोगों ने स्टोरी की, हम लोग को पता चला कि कहीं अर्थक्वेक हुआ है, भूकंप हुआ है, वहाँ की डेड बॉडी है, कहीं और कहीं बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, वहाँ की डेड बॉडी है।
जी जी, आपने हाँ अभी लिखा।
तो इसमें बेसिकली लोगों को एक ही उपाय है कि लोग ज़्यादा अपना टाइम ये सब सोचना पड़ेगा और कुछ नहीं है।
नहीं, दिक्कत इसमें ये हो गई कि चलिए हम संख्या पे नहीं जाते, पर जैसे अगर हम ये एक पत्रकार होने के नाते मैं ये पूछना चाहूँ, ये लिखना चाहूँ कि आखिर इस air strike में मिला क्या और इसका हासिल क्या हुआ या इस सब का क्या था, तो तुरंत एक अब एक देशद्रोही वाला जो लेवल है और सेना के शौर्य पर सवाल आप कर, हम सरकार से सवाल पूछते हैं, वो उसे डाइवर्ट करके कहते हैं हम सेना पर सवाल उठा रहे हैं।
देशद्रोही, बिल्कुल।
ये सब चुनौतियां भी अब हमारे सामने आ रही हैं। फेक न्यूज़ तो है ही, पर ये जिस तरह से परसेप्शन बना दिया गया है और जिस तरह से
तो वो तो फाइट करना ही पड़ेगा। जैसे अभी रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर ने, मोदी जी ने कहीं एक स्पीच में कहा कि ऐसे भी लोग हैं जो जो सेना पे सवाल उठता है।
जी।
अभी सेना भी एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन, एक डेमोक्रेसी का भाग है, सेना पे भी सवाल उठ सकते हैं।
बेशक।
सेना ऐसा नहीं है कि ठीक है हम लोग सब सेना जो आर्मी है वो एक बहुत डिफ़िकल्ट सर्कमस्टांसेस में काम करती है, चाहे वो सियाचिन में हो, कश्मीर में हो, फैमिली से अलग रहती है। और वो काफ़ी बार जैसे crpf में भी ये जो 40 लोग मरे वो एक बहुत सामान्य वर्ग के लोग हैं जो जिन लोग की मौत हुई।
जी बिल्कुल, गरीब किसान मेहनत कशों के ही बच्चे अ, अ, सीमाओं पर हैं।
हाँ हाँ, एक सामान्य वर्ग के लोग हैं। तो हम लोग की बहुत सहानुभूति है, हम लोग जानते हैं किस कैसे कैसे माहौल में काम करते हैं।
जी।
मगर मगर ये पूछना कि वहाँ अगर air strike हुआ तो उसका क्या इम्पैक्ट हुआ, उसका मतलब ये नहीं कि हम लोग इन लोग के विरोधी है, हम लोग इनसे पूरी सहानुभूति रखते हैं, हम जानते हैं कि ये किस किस माहौल में काम करते हैं, मगर फिर भी सिटीज़न का एक नागरिक का राइट होता है कि पूछे कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
जी। जी। क्या नहीं।
तो वो चाहे जितना भी आपको देशद्रोही बता दे, पूछना ही पड़ेगा कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्योंकि वो लोग चाहते हैं कि आपको एक ये गिल्ट में डाल दे कि क्या पूछ रहे, तो वो आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि हम लोग सहानुभूति करते हैं, तो फिर भी हम लोग के पास राइट है ये सवाल।
जी। हाँ, दिक्कत यही हो गई है कि जैसे हम और आप फेक न्यूज़ पर बात कर रहे हैं, फेक न्यूज़ फैलाने वाले भी ये कहते हैं कि फेक न्यूज़ से बच कर रही है। अब इस तरह से भी एक फेक न्यूज़ आ रही है, वो भी कहते हैं, जब हम कहते हैं गोदी मीडिया है जो सत्ता से प्रभावित होता है, तो उधर से भी कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि ये डिज़ाइनर पत्रकार हैं, है ना। तो वो कोई भी सवाल, वो सवाल को रोक देना चाहते हैं दरअसल, ये एक बड़ी चुनौती है।
मैं ये कहना चाहूँगा कि ये तो एक प्रोपेगेंडा अभी काफ़ी जो चैनल्स है, आप कुछ भी पूछो तो साढ़े सात बजे एक हिंदी चैनल शो कर देगा, नौ से दस बजे एक इंग्लिश चैनल शो कर देगा कि देखिए ये सवाल पूछ रहे हैं। और पीएम मोदी ने ये भी कहा, कह दिया कहीं इंटरव्यू में कि ये एक नया फैशन हो गया गवर्नमेंट से सवाल पूछने का।
तो अब वहीं मैं मैं लौटूँगा कि अब हमारा ये पाकिस्तान से जो पूरा युद्ध उन्माद एक ये दौर चल ही रहा है, अब ये ख़त्म नहीं हुआ, अब चुनाव हमारे सामने है, अनाउंस होने जा रहा है। ऐसे में फेक न्यूज़ को लेकर क्या चुनौती है? whatsapp किस तरह कोई एक आम आदमी, एक घर में बैठा हुआ व्यक्ति या दुकान चलाने वाला व्यक्ति या गृहिणी एक या बच्चा कोई, वो उसे पढ़ रहा है तो कैसे तय करे कि ये फेक है, ये सही है, ये गलत है, वो कैसे पहचानेगा? उसके बारे में कुछ
तो थोड़ा मुश्किल सवाल है।
बताइए।
प्रॉब्लम है कि आ, और कोई देश होता तो मैं बोलता था कि आप मेन स्ट्रीम मीडिया पढ़ लीजिए, देख लीजिए मेन स्ट्रीम मीडिया में क्या बताया जा रहा है, वो नहीं बोल सकते इधर।
जी। जी, जी।
अ, क्योंकि अभी आप देखिए कि कठुआ के टाइम जब वो कठुआ में रेप हुआ था, जागरण ने एक आर्टिकल डाला कि कठुआ में कोई रेप था ही नहीं।
रेप था ही नहीं।
अभी ऐसे समय में आप बोल भी नहीं सकते कि आप मेन स्ट्रीम मीडिया पढ़ लीजिए।
जी।
तो तो इसमें हो, मे, मेरा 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 जो एडवाइस यूजुअली रहता है कि आप एक न्यूज़ के ऊपर मत डिपेंडेंट रहिए। एक तो जो इन्फॉर्मेशन आ रही है अभी आप अभी तीन महीने में चुनाव है या दो महीने में चुनाव है, आप वोट डालेंगे और वोट डालने के पहले आप एक्स एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः चीज़ आप कंसिडर करेंगे।
जी। जी।
आप जब वोट डालने जाए, अब जब वो इशू हो आपको, मान लो कोई भी इशू हो, उस, उसकी जांच पड़ताल आप अलग अलग वेबसाइट पढ़ के कीजिए, एक वेबसाइट मत पढ़िए, अलग अलग प्रकार के के विचारों को देखिए और बाद में आप एक डिसीजन लीजिए कि आपको उस विषय के बारे में आप क्या सोचते हो, कौन सी पार्टी बेहतर इस विषय के बारे में करिए, कौन सी पार्टी नहीं कर रही। तो एक वेल राउंडेड एक जनरल व्यू लीजिए कि ये ये इश्यूज मेरे को लगते हैं, चाहे वो किसान हो, चाहे वो लेबरर हो, जो भी हो, जो भी पढ़ सकता है वो पढ़े और एक वेल राउंडेड ओपिनियन बनाए और फिर जाके अब डिसीजन ले कि आप किस तरह से वोट करेंगे।
जी। बहुत अच्छा आपसे बातचीत रही। आ, आपने जो बताया वैसे है तो एक मुश्किल काम कि एक आम आदमी चार वेबसाइट पढ़े या चार वो क्योंकि उसके पास मेन स्ट्रीम मीडिया टीवी खोलता है तो वही मिलता है।
बिल्कुल।
हाँ मैं यहाँ एक पूछना चाह रहा था कि जैसे एक एक सुझाव भी आ रहा है कि ढाई महीने हम टीवी ना देखें।
हाँ।
क्या इससे ये इस समस्या का हल हो जाएगा? क्या हम बच सकते हैं?
ये रवीश जी ने कहा है कि वायर के एक इंटरव्यू में रवीश जी ने कहा है, उन्होंने देखो स्पेसिफिकली टीवी की बात कही है।
जी। हाँ हम्म हम्म। जी।
देखिए टीवी और न्यूज़पेपर में थोड़ा तफावत है।
जी।
टीवी कुछ कुछ चैनल, एक तो टीवी ट्वेंटी फोर बाई सेवन है, उन लोग को एक ही चीज़ बार बार बोलनी होती है और एक प्रोपेगेंडा ज़्यादा हो जाता है। जबकि न्यूज़ आपको अगर 24 पेज का अखबार पढ़ होता है तो आपको अलग अलग खबरें छापनी ही पड़ेगी, ठीक है।
जी। जी बेशक। हाँ खेल के पेज पे खेल होगा व्यापार होगा हाँ।
हाँ, खेल और और पॉलिटिक्स अभी जैसे नाइन से टेन वो लोग एक ही चीज़ की बात करेंगे, you know नौ से दस या साढ़े सात, मगर खबर खबर तो एक छोटी सी हो सकती है, बाकी दस खबरें तो होगी, ठीक है।
हाँ।
तो आप जब अखबार पढ़ेंगे तो आपका एक डिफरेंट ओपिनियन बन, बनेगा, जबकि आप टीवी देखेंगे तो आपका एक कांस्टेंट एक प्रोपेगेंडा इजी।
बेशक। हाँ पर मैं इसमें सोच रहा था कभी रवीश जी से बात होगी तो उनसे भी पूछूँगा कि दरअसल टीवी तो हमने बंद कर दिया पर ये टीवी पे जो प्रोग्राम हुआ है नौ से दस उसकी दो दो तीन तीन मिनट पाँच पाँच मिनट की क्लिप बन के हमारे whatsapp पे मोबाइल में पहुँच जाती है। तो अब वहाँ से तो आप बच गए पर कैसे हम बचेंगे ये एक चुनौती बहुत बड़ी है।
चुनौती तो है, हम लोग बहुत एक गंभीर समय से गुजर रहे हैं, चुनौती तो है और कुछ कुछ सवाल भी नहीं है, मगर ये एक ध्यान होना चाहिए कि आप whatsapp पे अगर कोई भूखा इंसान हो जिसके पास प्लेट पे रोटी ना हो, आप whatsapp पे ये नहीं बोल सकते कि आपके प्लेट में छः रोटी है।
जी।
तो तो प्रोपेगेंडा तभी चलेगा जब प्रोपेगेंडा वास्तविकता से कुछ तो नेता, कुछ तो कनेक्शन होना चाहिए, बिल्कुल अनकनेक्टेड प्रोपेगेंडा नहीं चल सकता है।
जी। बेशक।
ठीक है, थोड़ा प्रॉब्लम है, बट ये भी नहीं है कि आप किसी को भी कुछ भी बोल दो और at the end of the day लोग सवाल पूछेंगे कि जॉब्स का है। और ये जो पूरा वॉर हिस्टीरिया किया जा रहा है वही सवालों को भटकाने के लिए किया जा रहा है कि आम आदमी ये जॉब या ये सब जो मेन मुद्दे हैं वो लेके सवाल ना पूछे।
जी तो शुक्रिया बहुत बहुत। तो साथियों, जैसे प्रतीक जी ने बताया और हम भी इस बात को समझ रहे हैं, आप भी समझ रहे हैं कि हत्यारा अगर कभी हत्या करता है तो एक व्यक्ति की जान लेता है, लेकिन एक गलत खबर या एक झूठी खबर लाखों करोड़ लोगों को गुमराह कर सकती है, एक पूरे देश समाज का नुकसान कर सकती है। तो इसकी भी वैसे जिम्मेदारी तय होनी चाहिए। वो कृष्ण बिहारी नूर ने कहा कि सच घटे या बढ़े तो सच ना रहे, झूठ की कोई इंतहा ही नहीं। तो झूठ की तो कोई इंतहा नहीं है। फिर भी ये भी कहा जाता है कि झूठ के पाँव नहीं होते, वो पकड़ा ही जाता है। तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है। एक दो मोर्चे हो सकते हैं फेक न्यूज़ को काउंटर करने के लिए। एक तो जैसे प्रतीक जी का माध्यम है वेबसाइट और उसके ज़रिए, और वो एक है ज़मीन पर संघर्ष। जब वो बढ़ता है तो चीज़ें ये बादल ही छट जाते हैं फेक न्यूज़ के। तो हमें उस ज़मीन पर भी अपनी बातें उतरना होगा और अपने सवाल लाने होंगे, और हमें बहुत सारे प्रतीक सिन्हा और बहुत सारे रवीश कुमारों की भी ज़रूरत होगी। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।